ओम शांति। हम सभी को आत्माभिमानी स्थिति को प्राप्त करना है। इसमें कोई संदेह नहीं कि ये लंबी मेहनत के बाद प्राप्त होती है। इसलिए बहुत थोड़ी आत्माएँ ही आत्माभिमानी बन पाते हैं। इसको ही देही अभिमानी, सोल कॉन्शियस हो जाना कहा जाता है। इनमें कोई अंतर नहीं है। विदेही स्थिति का भी अर्थ यही है कि हम आत्मिक स्मृति में स्थित होकर कर्म करें। देह का हमें ध्यान तो रखना ही होता है, लेकिन आत्माभिमानी स्थिति का संपूर्ण अर्थ है कि आत्मा के सभी गुणों को जीवन में लाना। इसलिए ये अभ्यास करना कि मैं आत्मा हूँ, ये मेरा देह है, मैंने इस तन में प्रवेश किया है, मैं आत्मा भ्रकुटी की कुटिया में विराजमान हूँ, या मैं आत्मा भ्रकुटी सिंहासन पर विराजमान हूँ। ये तो बहुत ही सुंदर अभ्यास है, लेकिन ये अभ्यास करते हुए हमें आत्मा के सभी गुणों पर भी ध्यान देना चाहिए। आत्मा ज्ञान स्वरूप है, तो ज्ञान के स्वरूप हम बने हैं या केवल ज्ञान सुनते और सुनाते हैं? अर्थात जो कुछ ज्ञान कहता है वो हमने जीवन में फॉलो किया है, अप्लाई किया है सब जगह। दूसरा, आत्मा शांत स्वरूप है। हम कितने शांत हुए हैं, हमारा मन कितना शांत हुआ है, निर्मल निश्चल हुआ है, या उसमें अभी भी अंदर ही अंदर अशांति भरी हुई है। प्रेम स्वरूप, हम प्रेम से भरपूर हो गए हैं, दाता बन गए हैं। सुख स्वरूप, हम बहुत सुखी हुए। ये सब गुणों पर चिंतन करना परम आवश्यक है। साथ में हमारी शांति को कोई भंग न कर सके, हमारे सुखों को कोई दुख में न बदल सके। इसके लिए हमें बहुत शक्तिशाली बनना है और ज्ञान के सुंदर सुंदर पॉइंट्स को अभ्यास भी करते रहना है। तो ये अभ्यास हमारा निरंतर चलता रहे, तब लास्ट में हम संपूर्ण रूप से आत्माभिमानी बन जाते हैं। इसमें हमें ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं। हम पहले स्वयं को देह से न्यारा एक चैतन्य अजर अमर अविनाशी आत्मा अनुभव करते चले। धीरे धीरे अतीन्द्रिय सुख अनुभव होते जाएँगे।
स्वमान के अभ्यास से और योग युक्त होने से आत्मा बहुत शक्तिशाली बनती जाएगी। सभी के लिए मन में निर्मल भावना, निर्मल प्यार, शुभ भावनाएँ उत्पन्न होने लगेंगी। हमारी प्योरिटी बढ़ती जाएगी। कभी कभी इम्प्योरिटी जागृत भी हो सकती है, किसी को चिड़चिड़ापन भी हो सकता है, क्योंकि हम शांति का गहरा अनुभव कर रहे हैं। तो कभी कभी अंदर छुपी हुई अशांति जागृत भी हो सकती है, इसलिए इसमें हमें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। हम निरंतर धैर्यवत होकर अभ्यास करते चलें। अभ्यास करते करते हमारा वो स्वरूप बनता जाएगा। प्रैक्टिकल में हमें अनुभव होगा या यूँ कहें कि दिखाई देता रहेगा। इसके लिए हमें धैर्यवत होना होगा, क्योंकि ये स्थिति दो चार दिन में, दो चार मास में, दो चार साल में भी नहीं आ जाती है। इसमें लंबे समय की आवश्यकता पड़ती है। तो हम ये अभ्यास करते चलें साथ साथ स्वमान का अभ्यास भी करते चलें, योग का अभ्यास भी बढ़ाते चलें तो योग युक्त होते होते भी हम आत्माभिमानी बनेंगे। दोनों अभ्यास आवश्यक हैं। आप बाबा की मुरलियों से कैच करना इन बातों को। योग लगाते लगाते तुम अंत तक सोल कॉन्शियस हो जाते हो। तो अशरीरीपन अर्थात स्वयं को देह से न्यारे अनुभव करना और सोल कॉन्शियसनेस अर्थात आत्मा के सभी गुण जीवन में आ जाए, हम उनका स्वरूप बन जाएँ जीवन में, बैठकर नहीं, ये सोल कॉन्शियसनेस होगी। इसके लिए देह अभिमानी, आत्माभिमानी ये स्थिति है। देहभान, देह अभिमान अभिमान एक मोटी चीज़ है, अहंकार जिसे कहते हैं, मेरे पास ये है, मैं बहुत बड़ा हूँ, मैं बहुत बुद्धिमान हूँ, मेरे पास धन की कोई कमी नहीं। और देह भान भान माना है कि स्मृति, लेकिन स्मृति हमें ये रहे कि ये मेरा देह है, ये मैंने धारण किया है, ये मेरा वस्त्र है, इसकी मुझे संभाल भी करनी है, इसको मुझे यूज़ भी करना है। रही बात दूसरों को समझाने की, ये तो जैसे जैसे आपकी स्थिति श्रेष्ठ होती जाएगी, ज्ञान गुह्य आपको समझ में आता जाएगा, आप समझते जाएँगे कि किसको किस तरह से प्रारंभ में ज्ञान देना है। सबको एक ही तरह से ज्ञान देना, दो बाप का परिचय देना या आत्मा का ज्ञान देना या भगवान आया है ये बताना, ये ज़रूरी नहीं होता है। हर मनुष्य की मेंटलिटी अलग है। यदि लोग मज़ाक उड़ाते हैं तो इसका अर्थ है कि हमें ज्ञान देने का यथार्थ तरीका उनके लिए पता नहीं है। हम सबको एक ही ढंग से ज्ञान देते हैं। कई तो खुशी से कहते ही रहते हैं, भगवान आ गया है, तुम ये करो वो करो, लोग मज़ाक करेंगे। इसलिए किसको क्या आवश्यकता है, जिसको बाबा कहते हैं उसकी नब्ज देखकर फिर ज्ञान देना चाहिए। और अगर आपके साथी हैं, परिवार वाले हैं, ऑफ़िस वाले हैं तो उन्हें ज्ञान कम देना चाहिए, अपनी श्रेष्ठ स्थिति में ज़्यादा रहना चाहिए, स्वमान का अभ्यास ज़्यादा करना चाहिए। आपके वाइब्रेशंस उन्हें प्रभावित करेंगे, तब वो आपकी बातें सुनने के लिए तैयार होंगे। आजकल ज्ञान देने का एक ही तरीका अपनाना चाहिए। लोगों के जीवन में समस्याएँ हैं, अशांति हैं, टेंशन है और कुछ चिंताएँ, डर हैं, वो आप देख लें, समझ लें, वहाँ से शुरू करें उन्हें समाधान देना तो लोग अट्रैक्ट होंगे। Thank you very much. Om Shanti.